नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AjaySahuOnlineClasses पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको छत्तीसगढ़ का मैप ट्रिक बताने वाला हूं और ये अब तक का सबसे लेटेस्ट और सबसे आसान मैप ट्रिक होगा। जैसे छत्तीसगढ़ में 33 जिले हो गए हैं अब, तो 33 जिलों के हिसाब से ये मैप आपको समझाया जाएगा। इस मैप से आप आसानी से छत्तीसगढ़ के सभी 33 जिले तो याद रख ही सकते हैं। इसके साथ साथ किसी भी पर्टिकुलर जो जिला है उसका पड़ोसी जिला कौन सा है, कितने जिलों से कनेक्टेड है और किस डायरेक्शन से वो कनेक्टेड है, छत्तीसगढ़ राज्य का जो पड़ोसी राज्य कौन कौन सा है, कोई भी पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ के कितने जिले से कनेक्टेड है, कितने भू आवेष्टित जिले हैं, कौन से संभाग में कितने जिले हैं, ये सब कुछ आसानी से आप याद रख सकते हैं। इसके लिए आपको रट्टा मारने की जरूरत नहीं पड़ेगा, एक ही मैप से आप सब कुछ याद रख पाएंगे। बस ये वीडियो ध्यान से जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों अगर आप घर बैठे छत्तीसगढ़ की तैयारी करना चाहते हैं तो हम छत्तीसगढ़ जीएस का एक नया पैकेज लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसमें आपको 33 जिलों के अनुसार सभी जो लेटेस्ट जो डेटा है वो पढ़ाया जाएगा। 33 जिलों के अनुसार ये वीडियो बनाया बनाया जा रहा है, अभी स्टार्ट हो गया है। तो ये जो कोर्स लॉन्च होगा वो आपका मान के चलिए 15 मई के बाद या फिर पंद्रह से 20 के आसपास हम लॉन्च करेंगे मई में, ठीक है। इसका प्राइस कितना होगा, कब ये लॉन्च होगा, क्या-क्या ऑफर होगा, ये सब कुछ हम अगले वीडियो में या फिर इसका डिटेल वीडियो हम अलग से बना देंगे। इसमें आपको ध्यान रखना कि फ़ायदा क्या है, 33 जिलों के अनुसार सारे अपडेट ही आपको मिलेंगे, नया वीडियो मिलेगा। इसको ऐसा तैयार किया गया है कि ये CGPSC प्री के साथ साथ मेंस में भी काम आए और छत्तीसगढ़ व्यापम के जितने भी एग्ज़ाम या यूँ कहें कि छत्तीसगढ़ जीएस जहाँ भी पूछा जाता है वहाँ पे हर जगह ये आपका पैकेज काम आएगा। जो क्लास होगा वो मैप आधारित क्लास होगा। अगर आज का वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा किस तरीके से क्लास होने वाला है और इस पैकेज में आपको पीडीएफ नोट्स भी अलग से दिया जाएगा, ठीक है। तो क्लासेस के क्या क्या फ़ायदे हैं, मैप्स के द्वारा पढ़ाया जाएगा, पीडीएफ नोट्स आपको दे दिया जाएगा, कलरफुल इमेजेस जहाँ भी लगेगा कि इमेज दिखाना चाहिए वहाँ पे आपको इमेज दिखाया जाएगा और शॉर्ट ट्रिक्स है ना, जैसे आप आज का वीडियो देखेंगे तो आपको ट्रिक्स समझ आ जाएगा किस तरीके से आप आसानी से याद रख सकते हैं। तो ये जो पैकेज है हमारा, जो एप्लीकेशन है आप डाउनलोड कर सकते हैं, Ajay Sahu online classes play store पर डाउनलोड करिएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे फ्री पीडीएफ भी मिल जाते हैं, तो ये आप डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। इसी एप्लीकेशन के माध्यम से आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। इसका डिटेल अलग से मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ राज्य के परिचय में हम बात करेंगे। सबसे पहले छत्तीसगढ़ मैप के बारे में हम मैप को समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि छत्तीसगढ़ का जो अभी अगर हम प्रशासनिक इकाइयाँ के बारे में बात करें तो कुल 5 संभाग हैं जिसमें 33 जिले हैं। तो ये जो 33 जिला है और छत्तीसगढ़ का ऑफिशियल मैप आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से दिखता है और मैं कुछ इस तरीके से आपको ट्रिक से बताने वाला हूँ। देखिए आउटर स्ट्रक्चर आप स्वतंत्र हैं, आप कैसे भी बनाएं, ठीक है। आपको जो आउटर स्ट्रक्चर छत्तीसगढ़ का बनाना है वो आप अपने तरीके से या अपने सहूलियत के लिए बना सकते हैं। कहीं भी एग्जाम में छत्तीसगढ़ का मैप ड्रॉ करने नहीं आता, चाहे आप CGPSC प्री का हो गया या फिर व्यापम का हो गया, ये आपकी सहूलियत के लिए ताकि आप आसानी से क्वेश्चन बना सकें। अगर मेंस में कहीं पे आपको मैप वगैरह बनाने की ज़रूरत महसूस होती है तो आप क्या करेंगे, सिर्फ आउटर स्ट्रक्चर तो बनाना होता है, आउटर स्ट्रक्चर आप जो एज इट इज़ ऑफिशियल है उस तरीके से बना देंगे, लेकिन ये जो मैप है आपको फटाफट बनाने में और जो क्वेश्चन है फटाफट बनाने में आसानी होता है, इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इस तरीके से बना लीजिएगा। और जहाँ पे ऑफिशियली जैसे मैप का ज़रूरत पड़ता है कहीं एग्जाम में बनाने की, तब आप आउटर स्ट्रक्चर इस तरीके से बना दें, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम संभाग को समझेंगे कि छत्तीसगढ़ में कुल पांच संभाग है। तो ये पहले हमने आउटर स्ट्रक्चर तैयार करके रखा है, ये आप बनाएंगे और मेरे साथ ही साथ अगर आप बनाते जाएंगे वीडियो को देख देख के तो बहुत अच्छा रहेगा और आप आसानी से ट्रिक को समझेंगे। तो आप मेरे साथ कॉपी और पेन पकड़ के रेडी हो जाइए, ठीक है। तो सबसे पहले हम पांच भागों में इसको डिवाइड करते हैं, मतलब पांच संभाग को हम समझते हैं। तो यहाँ से आप एक लाइन ऐसे खींचिएगा, ठीक है, मेरे साथ साथ आप चालू कर सकते हैं, और यहाँ से एक लाइन इस तरीके से खींचिए और नीचे से यहाँ पे इस तरीके से खींचिए, ठीक है। और ये जो ये वाला एरिया है इसको आप दो भाग में बांट दीजिए। तो ये जो है एक दो तीन चार पाँच, टोटल हमने पाँच खंड किए छत्तीसगढ़ के, और ये पाँच खंड पाँच संभाग है। ऊपर वाला जो एरिया है वो आपका सरगुजा संभाग है, नीचे वाला एरिया जो है वो आपका बिलासपुर संभाग है, और ये वाला एरिया जो है वो आपका दुर्ग संभाग है, ये वाला एरिया आपका रायपुर संभाग है, ठीक है, और ये वाला एरिया है आपका वो है बस्तर संभाग। तो इस तरीके से हमने पांच संभाग पढ़ा। अब पांच संभाग में कितने कितने जिले हैं, कौन कौन से संभाग में, वो याद रख लेंगे, फिर तैंतीस जिला आसानी से याद हो जाएगा। तो फिर से मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। पहले हमने क्या किया था, पांच संभाग में इसको बांटा था, ये पाँच हो गया। अब मैं दुर्ग से शुरू करता हूँ, ठीक है, दुर्ग संभाग से मैं शुरू करता हूँ। ये दुर्ग संभाग को मैंने यहाँ से एक लकीर खींचा, दो भागों में बांटा, और ये ये जो ये वाला एरिया है इसको हम तीन भागों में बांटेंगे, मतलब दो लाइनें खींचेंगे यहाँ से और यहाँ से। अब मैं एक एक करके नाम देते जा रहा हूँ, ठीक है। ये जो बीच वाला जो है ये है आपका दुर्ग, याद रखेंगे बीच वाला दुर्ग, दुर्ग के नीचे है बालोद, दुर्ग के नीचे है बालोद, और दुर्ग के ऊपर है बेमेतरा, दुर्ग के ऊपर है बेमेतरा। अब यहाँ पे ध्यान देंगे, ध्यान देंगे बेमेतरा वाला जो नीचे का जो लाइन है उसके जस्ट ऊपर से आपको एक लाइन यहाँ पे खींचना है, और इसी लाइन के जस्ट ऊपर से एक लाइन इधर खींचना है, लेकिन इसको लास्ट में नहीं मिलाना है, इसको इस वाले लाइन से मिलाना है, ठीक है। तो ये वाला जो जिला है ये आपका हो गया कवर्धा या कबीरधाम, दोनों हम कहते हैं इसको। यहाँ पे आपको यहाँ पे लिख दूँ कबीरधाम। तो पहले दुर्ग संभाग में ये जो पांच जिले थे, बेमेतरा, दुर्ग, बालोद, कबीरधाम, और ये पूरा जो एरिया है वो आपका राजनांदगांव था। अब क्या हुआ, अब इस एरिया में राजनांदगांव को तोड़कर दो और नए जिले बनाए गए, खैरागढ़, छुईखदान, गंडई और आपका मानपुर मोहला अम्बागढ़ चौकी, ठीक है। तो ये जो नीचे लाइन है आपका दुर्ग का, तो यहाँ से आप ध्यान रखेंगे दुर्ग से ये जो लाइन है उसके ऊपर से एक खींचेंगे और इसके नीचे से एक खींचेंगे, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाला एरिया हो जाएगा, अभी जो नया जिला है खैरागढ़ छुईखदान गंडई, ये आपका आ जाएगा, ठीक है। मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, खैरागढ़ छुईखदान गंडई, खैरागढ़ छुईखदान गंडई। ये जो नीचे वाला एरिया आपका राजनांदगांव, राजनांदगांव। और ये जो एरिया आपका आ, मानपुर मोहला अंबागढ़ चौकी, ठीक है। तो इस तरीके से दुर्ग संभाग के जो सभी जिले हैं वो आपने याद रख लिया। अब इधर आते हैं रायपुर संभाग। रायपुर संभाग में ये जो स्लॉट हमने रेडी किया था ये था आपका बलौदा बाजार भाटापारा। कौन सा? बलौदा बाजार भाटापारा, ठीक है। अब इसी बलौदा बाजार भाटापारा को हम ऐसे पकड़ के नीचे लाते हैं और ये जो दुर्ग के ये जो बॉर्डर है उससे ध्यान रखेंगे कि नीचे वाला बॉर्डर से ये ऊपर रहेगा। अभी इस कॉर्नर को इसमें मिलाना है और इसके बीचों बीच से एक लाइन हम ये खींच देंगे। अब ये कौन कौन से ज़िले हैं? ये बीच वाला है आपका रायपुर ज़िला, ये आपका रायपुर ज़िला है, ठीक है। उसके बाद नीचे वाला है धमतरी, ये है धमतरी। ये जो एरिया है आपका ये है गरियाबंद, ये है आपका गरियाबंद और ये है आपका महासमुंद, ठीक है, ये है आपका महासमुंद। अब हम आगे आएंगे, रायपुर संभाग के भी जो है आ, सारे ज़िले रेडी हो गए यहाँ पे, ठीक है। अब हम आगे आएंगे, इस बलौदा बाज़ार को बेस मान के चलिएगा, इस बलौदा बाज़ार का जो ये वाला लाइन है उसको आप ध्यान में रखेंगे और यहीं से आप एक दो और तीन बलौदा बाज़ार से ही कनेक्टेड एक दो तीन कुछ इस तरीके से लाइनें खींचेंगे। अब ये कौन कौन सा, और यहाँ से भी एक आपको बीच से एक लाइन यहाँ पे खींचना है, ठीक है। अब ये कौन कौन सा जिला है मैं आपको बताता जाता हूँ। ये नीचे वाला है मुंगेली, याद रखेंगे ये नीचे वाला है Mungeli, M U N G S, Mungeli पूरा लिख देते हैं, ठीक है। ये है मुंगेली। अब ये जो है याद रखेंगे ये बिलासपुर, ये पूरा बिलासपुर था और इधर का जो एरिया था वो आपका है आपका मध्य प्रदेश है ना। तो पहले बिलासपुर जो है मध्य प्रदेश से कनेक्टेड था, मतलब पहले जो है बिलासपुर भू आवेष्टित नहीं था, लेकिन एक यहाँ से स्लॉट करके अलग से एक जिला बन गया। अब ये वाला जिला बन गया, इसको हम कहते हैं गौरेला पेंड्रा मारवाही, गौरेला पेंड्रा मारवाही। तो गौरेला पेंड्रा मारवाही के बनने के बाद अब बिलासपुर भू आवेष्टित, भू आवेष्टित मतलब ऐसा जिला जो किसी अन्य राज्य के संपर्क में नहीं रहता, तो अब बिलासपुर भू आवेष्टित बन गया। तो ये जो एरिया है गौरेला पेंड्रा मारवाही हो गया। ये जो एरिया है वो आपका कोरबा हो गया, ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान देंगे, यहाँ पे ये आपका रायगढ़ है, रायगढ़, और ये जो है आपका पहले जांजगीर चांपा पूरा था, जांजगीर चांपा। अब यहाँ पे और दो नए जिले बने हैं, सक्ती और सारंगढ़ बिलाईगढ़। तो आप कैसे याद रखेंगे, इसी में आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे ध्यान देंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी, कुछ इस तरीके से एक शक्ति बना देना ये है ना, और आपको क्या करना है, यहाँ से ये जांजगीर चांपा को भी टच करे और बलौदा बाजार भाटापारा को भी टच करे और ऐसे एक बना देना है ये, ठीक है। जो अंदर का हिस्सा है बाद में आप मिटा सकते हैं, मैं आपको अभी सहूलियत के लिए बता रहा हूँ। मतलब आप ये समझिए कि ये जो पूरा एरिया है, ये जो पूरा एरिया है, ये आपका शक्ति, ये आपका शक्ति, यहाँ पे लिख देता हूँ, ये शक्ति है। और ये जो पूरा एरिया है ये, ये आपका है सारंगढ़ बिलाईगढ़, ये है सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक है। तो इस तरीके से आप इधर का जो भी बिलासपुर संभाग के भी सारे ज़िले हमने पढ़ लिए। अब ऊपर आते हैं, ऊपर हम कोरबा पे ध्यान रखेंगे, कोरबा को बेस मान के दो लाइन खींचना है, कोरबा को ध्यान रख के कोरबा से कनेक्टेड ऊपर में एक खींचा आपने, दो खींचा, फिर इसको हमने ऐसे दो भागों में बांटा और इस वाले रीजन को यहाँ से रायगढ़ में जोड़ेंगे, ठीक है। तो ये जो है आपका बलरामपुर रामानुजगंज है ना, ये है आपका बलरामपुर रामानुजगंज, ये जो है आपका सरगुजा, ये है आपका जसपुर, ठीक है। अब ये है आपका सूरजपुर, ये आपका सूरजपुर। अब ये पूरा एरिया याद रखेंगे, ये पूरा एरिया पहले कोरिया था, ये पूरा एरिया पहले कोरिया था। अब क्या है, मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर यहीं से काट के बनाया गया है। तो यहाँ से कुछ इस तरीके से आप इसको सूरजपुर में जोड़ेंगे, ठीक है। यह आपका मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। अधिसूचना जब आया था, इससे पहले भी मैंने छत्तीसगढ़ मैप ट्रिक एक वीडियो बनाया है। अधिसूचना जो आया था उसमें मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर को सूरजपुर से कनेक्टेड नहीं बताया था, साथ ही साथ जांजगीर चांपा और सारंगढ़ भिलाई में भी कनेक्शन नहीं बताया था। तो अभी जो बाद में और सरकार द्वारा डेटा जारी किया गया उसमें कुछ इस तरीके से आपको कनेक्शन मिलता है। तो अब जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, अब तक की जितनी भी जानकारी स्पष्ट रूप से जाहिर है उसके हिसाब से बना रहा हूँ। तो ये आपका लगभग लगभग ninety nine point nine percent accurate ही मैप है। अगर एक आध परसेंट ऊपर नीचे हो गया, जो कि होना संभावित नहीं है, अगर कुछ ऐसा कुछ होता भी है तो उसका अपडेट भी मैं आपको तुरंत दे दूंगा। तो आज की क्लास में जैसा मैं आपको बता रहा हूँ वैसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ऊपर के भी ये सारे जिले याद हो गए। अब हम बात करेंगे इधर नीचे आएंगे बस्तर संभाग में। तो बस्तर संभाग में अभी फ़िलहाल कोई नया नहीं, जिला नहीं बना है, तो आसान है। यहाँ धमतरी से कनेक्टेड करके एक डिब्बा ऐसे तैयार कर देना, फिर इसको यहाँ से ऐसे ला देना। तो ये जो आपका है कांकेर है, ये आपका कांकेर है। ये जो एरिया है ये कौन, ये कोंडा गांव है, ठीक है। और ये है आपका नारायणपुर, ठीक है, ये है आपका नारायणपुर। अब हम यहाँ से एक लाइन खींचते हैं, इसको एक डिब्बे में कन्वर्ट कर देते हैं और डिब्बे का एक हिस्सा यहाँ जोड़ेंगे और एक हिस्सा इधर जोड़ देंगे। तो ये नारायणपुर के नीचे है बीजापुर, ठीक है, नारायणपुर के नीचे है बीजापुर। ये जो एरिया है वो है आपका बस्तर, ठीक है, और ये जो एरिया है वो है सुकमा, और ये जो बीच वाला है वो है दंतेवाड़ा, बीच वाला है दंतेवाड़ा। तो इस तरीके से आप 33 के 33 जिले आसानी से याद रख सकते हैं, ठीक है। बहुत पहले मैंने मैप पढ़ाया था जब अट्ठाईस जिला था, तो अगर आपने वो वीडियो देखा है और इसी ज़िले में आप अपडेट चाहते हैं तो आसानी से आप अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या परिवर्तन क्या क्या हुआ एक बार मैं आपको बताता हूँ। ये राजनांदगांव से दो नए ज़िले बनाए हैं, बनाए गए हैं। एक है आपका खैरागढ़ छुईखदान गंडई और एक है आपका मानपुर मोहला अम्बागढ़ चौकी। तो आप परिवर्तन क्या करेंगे, यहाँ पे दो लकीर खींच देंगे, यहाँ पे इसको कुछ इस तरीके से जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। और यहाँ पे क्या बदलाव करेंगे, यहाँ पे कुछ ऐसे शक्ति बना देना, ठीक है, और ये वाला रीजन कुछ इस तरीके से बना देना सारंगढ़ बिलाईगढ़, ये वाला रीजन सारंगढ़ बिलाईगढ़ बना देना। और ध्यान रखेंगे जो सारंगढ़ बिलाईगढ़ है वो है आपका बिलासपुर संभाग के अंतर्गत, ठीक है। तो अगर आपने पहले का जो ट्रिक मेरा देखा है और उसमें अपडेट चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से आप अपडेट कर लेंगे, ठीक है। और याद रखेंगे कि ये जो पूरा हिस्सा है, मतलब बीच का जो लकीर है वो ये लकीर है, है ना, ये लकीर वो आप मिटा देना, ये पूरा हिस्सा शक्ति होगा ये, और ये पूरा हिस्सा सारंगढ़ बिलाईगढ़ होगा। इस तरीके से आपको बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ध्यान क्या देना है कि मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर सूरजपुर से टच करता है और जांजगीर चांपा और सारंगढ़ बिलाई के बीच कनेक्शन है, ऐसा अधिसूचना के हिसाब से मैं पढ़ाया था। तो यहाँ पे ब्लैंक मतलब खाली जगह बचा था, जो कि प्रैक्टिकली तो पॉसिबल है नहीं, बीच में कहीं ना कहीं कनेक्शन तो होगा, या तो शक्ति बलौदाबाजार टच करता या तो जांजगीर चांपा सारंगढ़ बिलाईगढ़ टच करता। तो ज़्यादा दिमाग मत लगाना, ये वीडियो ये जो मैप मैंने बताया है इसी मैप को याद रखेंगे। अब मैं आपको कंपेयर करके भी बता दूंगा कि इसमें आपको फ़ायदा क्या होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे किसी एक ज़िला को मैं आपको लेकर बताता हूँ, इस मैप को याद रखने से फ़ायदा क्या क्या होगा। सभी ज़िला आप आसानी से याद रख सकते हैं, किसी भी ज़िला का जो पड़ोसी ज़िला है वो आप आसानी से याद रख सकते हैं। किस दिशा में कौन सा ज़िला है, जैसे आपका यहाँ पे हम किसी भी ज़िला को लेते हैं, सारंगढ़ बिलाईगढ़ को ही लेता हूँ मैं, तो सारंगढ़ बिलाईगढ़ के ऊपर में शक्ति है और इधर इस डायरेक्शन में आपका जांजगीर चांपा है। क्या हमारे मैप में ऐसे दिख रहा है, देख लीजिए, ऊपर में आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़ के दिख शक्ति दिख रहा है, जांजगीर चांपा दिख रहा है, इधर रायगढ़ है, दिख रहा है रायगढ़, ठीक है, और नीचे महासमुंद दिख रहा है, नीचे महासमुंद, और इस साइड बलौदा बाजार भाटापारा दिख रहा है। तो ये जो मैप तैयार किया गया है, ऐसा नहीं कि कहीं भी डिब्बा बना दिया गया है, डायरेक्शन को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है कि किसी भी पर्टिकुलर जिले का ये जिला है तो इस डायरेक्शन में कौन सा जिला है, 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 इसको ध्यान में रख के बनाया गया है। क्योंकि कई बार पीएससी व्यापम में ऐसा तरीके से भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि बताइए बालोद जिला के ऊपर जो कौन सा जिला है, उत्तर में कौन सा जिला है, दक्षिण में कौन सा जिला है, किस जिले से कनेक्टेड है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। इसलिए आसान क्या होता है कि आप सभी डायरेक्शन को आसानी से याद रख सकते हैं, सभी कनेक्शंस को आसानी से याद रख सकते हैं, कौन से संभाग में कितने जिले हैं। तो आपको क्या होगा, जैसे ये आपका सरगुजा संभाग है, तो तुरंत मैप बनाना, काउंट कर लेना कि एक दो तीन चार पाँच छः, तो सरगुजा संभाग में अब छः जिले हैं। ऐसे आप आसानी से याद रख सकते हैं, ठीक है। किस पड़ोसी राज्य से कौन सा जिला लगा हुआ है और भू आवेष्टित जिले का ध्यान रख सकते हैं। आगे मैं आपको बताऊंगा कि पड़ोसी राज्य का कनेक्शन कहाँ से चालू करेंगे और कैसे आप भू आवेष्टित राज्य जिला वगैरह याद रख सकते हैं, ठीक है। तो संभाग के अंतर्गत आने वाले जिले आप इसी से याद रख लीजिएगा। जैसे कि सरगुजा संभाग में मैंने छः बताया था, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा, जशपुर। तो आप ऐसे काउंट कर लेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। उसी तरीके से बिलासपुर में अब आठ हो गया, रायपुर में पाँच है, दुर्ग में सात है, बस्तर में सात है। ये सब मैंने नाम बता दिया है। मैप अगर याद रखेंगे तो अलग से ऐसे याद रखना नहीं पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रख सकते हैं कि बिलासपुर संभाग में देखिए सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा आठ ज़िले हैं। तो सबसे ज़्यादा कौन से संभाग में ज़िले हैं ऐसा पूछा जाएगा तो सबसे ज़्यादा बिलासपुर संभाग में अब है, सबसे ज़्यादा बिलासपुर संभाग में ज़िले हैं आठ। और सबसे कम जो है सबसे ज़्यादा बिलासपुर संभाग में और सबसे कम है रायपुर संभाग में, सबसे कम पाँच जिला रायपुर संभाग में, ठीक है। अब हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य के बारे में। टोटल सात जो पड़ोसी राज्य है वो है छत्तीसगढ़ में। कौन कौन सा? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड और उत्तर प्रदेश। तो ये ऑफिशियल जो मैप है मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश जो है सिर्फ बलरामपुर से यहाँ पे लगा हुआ दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश जिला बलरामपुर से कनेक्टेड है। तो आप कैसे याद रखेंगे कि भैया कौन सा जो राज्य वो कितने ज़िलों से कनेक्टेड है? मैंने मैप जो आपको याद करवा दिया ना, उसी से मैं आपको वही सब चीज़ समझा दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम उसी ट्रिक के बारे में बात करेंगे कि कितने जो आपका राज्य है वो कितने ज़िले से कनेक्टेड है, कौन सा राज्य कितने ज़िले से कनेक्टेड है। आप क्या याद रखेंगे, ध्यान देंगे। वो ये छत्तीसगढ़ का मैप है, अगर ये छत्तीसगढ़ का ऑफिशियल मैप पीछे ले जाता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे सबसे उत्तरी सबसे उत्तरी बलरामपुर सूरजपुर है। छत्तीसगढ़ का सबसे उत्तरी जिला बलरामपुर बलरामपुर रामानुजगंज है, ठीक है, बलरामपुर रामानुजगंज। और सबसे जो दक्षिणी है वो है सुकमा, सबसे दक्षिणी है सुकमा। सबसे पूर्वी है आपका जशपुर और सबसे पश्चिमी है आपका बीजापुर। तो इनको याद रखना है आपको कि सबसे उत्तर, सबसे दक्षिणी, सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी। और ऊपर नीचे जो सबसे ऊपरी और सबसे दक्षिणी वहाँ पे दो दो लाइन खींच देना, एक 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 एक। और जो पूर्वी पश्चिमी वहाँ पे एक एक लाइन खींच देना, एक एक। इसके अलावा सिर्फ एक जिला याद रखना, खैरागढ़ छुई खदान गंडई, ठीक है।
इससे पहले अधिसूचना में मैंने आपको पढ़ाया था कि राजनांदगांव से कनेक्शन करके, मतलब यार राजनांदगांव से ऐसे खींच देना, ऐसे बताया था। लेकिन अभी जैसे कि अपडेट और देखने को मिल रहा है, खैरागढ़ छुईखदान से इसको बताया जा रहा है। वही मैं बोल रहा हूँ कि चिप्स के ऑफिशियल साइड में और डिटेलिंग अपडेट जैसे मिलेगा मैं आपको बता दूंगा, लेकिन अभी तक के लिए आप यही याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, बलरामपुर में आप जैसे दो एरो बना दिए यहाँ पे ऊपर, है ना, सबसे उत्तरी में सबसे दक्षिणी में दो एरो बना दिया, और सबसे जो पूर्वी था जशपुर में एक बना दिया, और सबसे पश्चिमी में बीजापुर में एक बना दिया, और इसके अलावा सिर्फ खैरागढ़ छुईखदान गंडई याद रख लेना। अब यहाँ पे इस जगह में मध्य प्रदेश राज्य है, ये याद रख लेना। उत्तर में आपको उत्तर प्रदेश से आसान हो जाएगा, ठीक है। दक्षिण में दक्षिण का राज्य याद रख लेना, आंध्र प्रदेश, ये है आपका झारखंड, ये है आपका उड़ीसा, ये है आपका महाराष्ट्र, यहाँ पे एक तेलंगाना भी लिख लेना, तेलंगाना, यहाँ पे आपका तेलंगाना, तेलंगाना दो जिले से कनेक्टेड है। अब क्या याद रखेंगे, बस ये एरो आपने जैसे याद रखा, अब आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं कि मध्य प्रदेश किससे किससे कनेक्टेड है। आठ जिले से कनेक्टेड मैं आपको यहीं से गिनवा दूंगा, ठीक है। मध्य प्रदेश का एरिया कितना हो गया, इस एरो से लेकर इस एरो काउंट कर सकते हो। यहाँ पे एक बलरामपुर रामानुजगंज एक हो गया, सूरजपुर दो हो गया, कोरिया तीन हो गया, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर चार हो गया, ठीक है, गौरेला पेंड्रा मरवाही पाँच हो गया, मुंगेली छः हो गया, और कवर्धा सात हो गया, खैरागढ़ खैरागढ़ छुईखदान गंडई आठ हो गया। इसी तरीके से महाराष्ट्र के जो जितने भी ज़िले हैं, जैसे छः ज़िले हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं खैरागढ़ छुईखदान गंडई, राजनांदगांव दो, और मानपुर मोहला अम्बागढ़ चौकी तीन, कांकेर चार, और नारायणपुर आपका हो जाएगा पाँच, और बीजापुर छः, ठीक है। तो ये आप महाराष्ट्र के जो छः ज़िले हैं वो याद रख सकते हैं। उसी तरीके से तेलंगाना के बीजापुर सुकमा, आंध्र प्रदेश के सुकमा, उड़ीसा के टोटल नौ आप गिन सकते हैं। तो आप अगर ये जो ट्रिक है याद रखेंगे तो सब कुछ याद हो जाएगा कौन सा ज़िला कहाँ कहाँ से किस राज्य से कनेक्टेड है। तो उड़ीसा में सबसे ज़्यादा नौ जिला लगा हुआ है, ये याद रखेंगे, है ना। उड़ीसा में सबसे ज़्यादा नौ जिला छत्तीसगढ़ का लगा हुआ है। अब अगला टॉपिक है भू आवेष्टित जिले। भू आवेष्टित का मतलब होता है ऐसे जिले जो किसी भी अन्य राज्य के संपर्क में नहीं आते। तो अगर आप ये मैप याद रखेंगे तो यहीं से आप काउंट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे सरगुजा, सरगुजा अन्य किसी जगह से नहीं टच है। कोरबा, बिलासपुर, जांजगीर चांपा, सक्ती, बलौदाबाजार, भाटापारा, बेमेतरा, दुर्ग, बालोद, है ना, रायपुर, ऐसे आप काउंट कर सकते हैं। तो टोटल भू आवेष्टित जो जिले हैं वो ग्यारह हैं। कौन कौन सा? सरगुजा, कोरबा, बिलासपुर, जांजगीर चांपा, सक्ती, बेमेतरा, दुर्ग, बालोद, बलौदाबाजार, आपका ये हो जाएगा रायपुर और यहाँ पे दंतेवाड़ा, तो टोटल ग्यारह हो गया, ठीक है। और सीमावर्ती ज़िले मतलब सीमावर्ती ज़िले का ये मतलब होता है जो किसी अन्य राज्य से संपर्क में, तो इसको भी आसानी से याद रख सकते हैं। तैंतीस ज़िले हैं तो ग्यारह तिया तैंतीस, ऐसे करके ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूने बाईस, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह भू आवेष्टित जिले, बाईस जो है सीमावर्ती जिले और टोटल है तैंतीस जिले छत्तीसगढ़ राज्य में, ऐसे आप याद रखेंगे। और बिलासपुर संभाग में सबसे ज़्यादा चार भू आवेष्टित जिले हैं, कुछ इस तरीके से भी आप ध्यान में रख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पेड क्लास की डिटेल मैं आपको अलग से और बताऊंगा और जल्द से जल्द और कम से कम प्राइस में हम उसको लॉन्च करेंगे, ठीक है। अगर आप फेसबुक चैनल चलाते हैं तो फेसबुक में आप हमें लाइक कर सकते हैं, फेसबुक का अगर आपका अकाउंट है तो Telegram में आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, हमारा Telegram ग्रुप है वहाँ पे हम अपडेट्स देते रहते हैं। और मोबाइल ऐप तो आप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, AjaySahuOnlineClasses सर्च करके। हमारा इंस्टाग्राम आईडी है जहाँ पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, तो इंस्टाग्राम में AjaySahuOnlineClasses सर्च करिए और हमें फॉलो कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।